प्यारे साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत शानदार आप लोगों की पढ़ाई चल रही होगी। तो सभी प्यारे साथी एक बार जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाएंगे। वेरी वेरी गुड आफ्टरनून सभी प्यारे साथियों के लिए बहुत सारा प्यार। तो सभी प्यारे साथी आ जाओ एक बार जल्दी जल्दी से क्लास में और बताएंगे कैसे हैं आप सभी, कैसे हैं आप सभी। प्यारे बच्चे आज भी हमने क्लास को यूट्यूब पर ही रखा है, तो कुल मिलाकर जो तीसरा डेमो होता है वो मैं आप लोगों को यूट्यूब पर ही दे रहा हूं। हालांकि मैंने कल आप लोगों से कहा था कि आज से हमारी क्लास एप्लीकेशन पर चलेंगी, पर फिर यह भी है कि दो दिन का ही डेमो दिया था, क्योंकि बीच में एक दिन दस तारीख को क्लास नहीं हुई थी, क्योंकि दिल्ली पुलिस वाले बच्चों का फिजिकल हमने यहाँ कराया हुआ था। तो इस वजह से मैंने सोचा कि आज भी मैं आपको ये डेमो यूट्यूब पर ही दे देता हूं। तो सभी प्यारे साथी एक बार बताएंगे क्या बात एकदम बेहतर है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, गजब। चलें एक बार सेशन को स्टार्ट कर लें। अब ध्यान से समझना कि जो हमारा आज का सेशन है, इस सेशन में हम लोग Blood Relation की तीसरी क्लास पढ़ रहे हैं। और प्यारे बच्चे अगर तीसरी क्लास के बारे में बोलूं तो मैंने आपको अब तक दो क्लासों में दो क्लासों में दो चीजें सिखाई, एक बेसिक और दूसरे नाम वाले क्वेश्चन। अब यहां पर थोड़ा सा क्वेश्चन को समझना, ये इशारे वाले क्वेश्चन से हमने क्लास को स्टार्ट किया है। हालांकि मुझे लगता है कि कल कल मुझे लगता है कि मैंने एक दो दिन, एक दो मतलब आप लोगों को क्वेश्चन इशारे वाले और भी करा दिए थे। तो ध्यान से बताएंगे इसका आंसर क्या है, बताओ भाई जल्दी से। सभी प्यारे साथी बताएंगे क्या आंसर हो जाएगा इस सवाल का, बोलो जल्दी से। सभी प्यारे साथी बोलो जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा इस वाले क्वेश्चन का। अब सवाल को ध्यान से समझो। सवाल यहां पर कह क्या रहा है इस बात को समझेंगे। तो सवाल यहां पर कहता है कि ऐसे समझो बिल्कुल आराम से, बढ़िया तरीके से।
राजीव की राजीव की तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए नीना ने कहा, किसने कहा? नीना ने कहा, इसकी बहन के पिता मेरे ससुर के इकलौते बेटे हैं। गौर से क्वेश्चन को समझेंगे, क्वेश्चन आखिरकार क्या कहना चाहता है, ध्यान से समझना एक बार क्वेश्चन को। क्वेश्चन बिल्कुल आसान भाषा में करके समझाने की कोशिश करूंगा। कह रहा है राजीव के तस्वीर की ओर इशारा करते हुए नीना ने कहा इसकी बहन के पिता, ध्यान से समझो, इसका मतलब यह हुआ ये राजीव हो गया, राजीव की ओर ही तो इशारा कर रही है। कौन कह रही है? नीना। इसकी बहन के पिता, तो इसकी बहन ये हो गई और बहन के पिता ये हो गए। बहन के पिता मतलब सीधे सीधे राजीव के खुद के भी तो पिता हो गए, राजीव के खुद के भी तो पिता हो गए। तो सवाल बना कि इसकी बहन के जो पिता हैं, इसकी बहन के जो पिता हैं, प्यारे गुड्डा क्वेश्चन कह रहा है मेरे ससुर के इकलौते बेटे हैं। इसका मतलब यह हुआ कि इसके जो पिता हैं ये जिनके भी बेटे हैं, अर्थात इन वाले प्लस के, ये वाला प्लस ससुर है किसका? नीना का। तो इसका मतलब हुआ नीना इनकी पत्नी है, तो इसका मतलब नीना इनकी पत्नी हो गई। तो क्वेश्चन क्या बन गया? नीना राजीव से किस प्रकार संबंधित है? नीना राजीव की मां होगी। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, नीना राजीव की मां होगी। किसी भी प्यारे साथी को कोई दिक्कत है? संदीप सर का चीता, बेटा कॉपी पेंट, कॉपी पेंट कह रहा हूं मैं, कॉपी कॉपी पेस्ट पे ध्यान मत दे, मतलब कॉपी पेंट नहीं, कॉपी पेस्ट पे ध्यान मत दे। बार बार कॉपी पेस्ट किए जा रहा है, ऐसे कॉपी पेस्ट नहीं करना है प्यारे गुड्डा। बताओ भाई जल्दी से, सभी प्यारे बच्चे बताएंगे एक बार क्या क्वेश्चन समझ में आ चुका है। क्वेश्चन एकदम बेहतर तरीके से खत्म हो चुका है। बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार। दोबारा से एक बार रिपीट कर दूं क्वेश्चन को। क्वेश्चन कह रहा था कि राजीव की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए नीना ने कहा, कोई राजीव है, जैसे आर मतलब राजीव हो गया, कि इसकी बहन के पिता, तो राजीव की ये बहन हो गई और बहन के पिता ये प्लस हो गई, तो बहन के पिता मतलब राजीव के खुद के भी पिता हो गए। तो जो राजीव के पिता है ना, वो नीना के ससुर के इकलौते बेटे हैं। तो नीना के ससुर कौन होंगे? नीना के ससुर नीना के पति के पिता होंगे और उनके इकलौते बेटे इसके खुद पति होंगे। तो राजीव की नीना कौन लगेगी? माँ लगेगी। ऑप्शन ये सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया।
बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ, आज की क्लास का अगला सवाल। मैंने ये नहीं कहा कि बोलेगा नहीं, यूं कह रहा है सर अब नहीं बोलूंगा। मैंने कहा कॉपी पेस्ट मत करेगा, एक बार बता दिया कर, ठीक है, <laughs> फिर गुस्सा मत हो, होया करो। बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या है। सभी प्यारे साथी एक बार बोलेंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। बताओ भाई जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। कह रहा है कि एक महिला के चित्र की ओर इशारा करते हुए, क्या बोला? एक महिला के चित्र की ओर इशारा करते हुए कनिका ने कहा। क्या कहा कनिका ने? तो ध्यान से समझना, ये हो गई कौन? ये हो गई वो महिला जिनकी ओर इशारा कर रही है कनिका। मैंने बिंदु रख दिया है ताकि मैं ये आगे तक याद रख पाऊं कि इन महिला की ओर इशारा किया गया है। सही है। एक महिला के चित्र की ओर इशारा करते हुए कनिका ने कहा, उनकी बहू, तो इनकी इनकी बहू कौन होगी? इनकी बहू कौन होगी? इनके बेटे की पत्नी। इनके बेटे की जो पत्नी होगी वो इनकी बहू होगी। तो सवाल कर रहा है उनकी बहू मेरे बेटे के दादा के इकलौते बेटे की पत्नी है। ध्यान से समझना, सवाल कर रहा है उनकी जो बहू है वो मेरे बेटे के, किसके बेटे? कनका, अर्थात ये कनका है। कनका कह रही है, कनका कह रही है मेरे बेटे, तो कनका के बेटा कौन हो गया? कनका का बेटा ये प्लस हो गया। मेरे बेटे के दादा, तो कनका के बेटे का दादा कौन होगा? का सीधी बात है, कनका का बेटा, कनका के बेटे के जो पा, पापा होंगे अर्थात कनका के पति के जो पिता होंगे वो कहीं ना कहीं हम लोग जानते हैं कि वो कौन होंगे, वो यहां पर कनका के बेटे के दादा होंगे। बात आ रही है समझ में? सवाल ने कहा मेरे बेटे के दादा, तो मेरे बेटे के दादा अर्थात कनका का बेटा का दादा कौन होगा? कनका के बेटे के पिता अर्थात कनका के पति के पिता, कनका के बेटे के दादा होंगे। बेटे के दादा के इकलौते बेटे अर्थात कनका के पति की पत्नी है, कनका के पति की पत्नी है। तो इसका मतलब क्या हुआ? कनका के बेटे, इकलौते बेटे की पत्नी है, उनकी बहू। बात आ रही है समझ में? तो इसका मतलब ये हुआ कि उनकी जो बहू है वो खुद कौन हो जाएगी? कनका ही तो हो जाएगी। तो इनकी बेटी यही तो है। तो इसका मतलब ये जो महिला है इस कनका से ऊपर लिखो, एक्चुअल में कनका से ऊपर क्या लिखोगे, बल्कि यहां पर आप चाहो तो माइनस लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो कनका जो चित्र वाली महिला है वो कनका की सास है और कनका उनकी बहू होगी। जवाब होगा चित्र में महिला कनका से कैसे संबंधित है? तो जो महिला है वो कनका की सास होगी और कनका महिला की बहू होगी। बोलो सवाल एकदम ओके है कि नहीं? पर यह सवाल वास्तव में थोड़ा सा घुमा फिरा कर पूछा गया क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था, सही है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम बढ़ जाते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल ये रहा, बताओ इसका आंसर। ये क्वेश्चन तो अभी अभी हमने शायद सॉल्व कर लिया है, दोबारा से रिपीट हो गया है। ये क्वेश्चन अभी अभी हमने सॉल्व कर लिया था, तो प्यारे बच्चे कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि हमें ये जरूर ही करना है दोबारा से। समझ में आ गया था ना तुम्हारी में? ये वही क्वेश्चन है जो हमने अभी पहला वाला सॉल्व किया था, ये रिपीट हो गया दोबारा से, कोई बात नहीं, इस पर आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। शिखा का परिचय देते हुए, सवाल कह रहा है शिखा का परिचय देते हुए अरविंद ने कहा। सवाल क्या कह रहा है? शिखा का परिचय देते हुए अरविंद ने कहा। बताओ भाई जल्दी से। सवाल यहां पर कहता है कि जो शिखा लड़की है उसका परिचय देते हुए अरविंद ने कहा, तो ठीक है यहां समझो, ये हो गया अरविंद। अरविंद क्या कह रहा है? अरविंद ने कहा शिखा का परिचय देते हुए, ये हो गई कौन? शिखा। शिखा ये हो गई। और शिखा का परिचय देते हुए किसने कहा? शिखा का परिचय देते हुए अरविंद ने कहा। क्या कहा ये ध्यान से समझेंगे। इसकी मां की इकलौती बेटी, ध्यान से समझना। मुझे ये बताओ कि शिखा की मां की इकलौती बेटी खुद शिखा ही तो होगी, है ना? इसकी मां की इकलौती बेटी मेरे बेटे की पत्नी है, यानी कि शिखा की मां की इकलौती बेटी अर्थात खुद शिखा मेरे बेटे, मेरे बेटे, अरविंद कह रहा है मेरे बेटे की पत्नी है, अर्थात शिखा इसकी पत्नी होगी। शिखा अर्थात इसकी पत्नी होगी। प्यारे बच्चे क्वेश्चन यहां पर कह रहा है कि अरविंद शिखा से किस प्रकार संबंधित है? अरविंद शिखा से किस प्रकार संबंधित है बोलो। सीधा सी बात है, मैंने आप लोगों से क्या कहा? मैंने आप लोगों से बोला शिखा के पिता, शिखा के पति के पिता हैं ये, तो पति के पिता को ससुर कहते हैं, सही है। पति के पिता को ससुर कहा जाएगा और यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो बात एकदम ओके हो गई कि नहीं? सभी प्यारे साथी एक बार बोलो भाई, बात समझ में आ गई है कि नहीं? ठीक है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, गजब, बहुत बढ़िया। मीनू, सुनील, विकास, संदीप सर का चीता, जी जी मा, मैथ, आकाश चौधरी, भूपेश, Cute Ambar, life style, Yadav ji, Nirbhay Rajput, Prince Kumkum, बहुत बढ़िया। सभी प्यारे साथियों का आंसर गजब का है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ तो। आओ अगले क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। इसका आंसर क्या होगा बताने की एक बार कोशिश करेंगे। बताओ भाई जल्दी से सही आंसर क्या हो जाएगा। सभी प्यारे साथी एक बार बोल दो क्या आंसर हो जाएगा इसका करेक्ट सा। सवाल बताओ क्या कह रहा है। रेहान की तरफ इशारा करते हुए रुखसाना ने कहा। रेहान की तरफ इशारा करते हुए किसने कहा? रुखसाना ने कहा। ध्यान से समझना। तो ये तो हो गया रेहान, और रेहान की तरफ इशारा करते हुए कौन कह रही है? रुखसाना कह रही है। क्या कह रही है? इसके दादा की बहू। क्या बोला? इसके दादा की बहू। तो रेहान के दादा कौन होंगे? रेहान के पापा के पापा, रेहान के दादा हो गए। और दादा की बहू कौन हो गई? रेहान की मम्मी। रेहान की मम्मी। भाई सीधी बात है, रेहान के दादा के बेटा यानी पापा की पत्नी तो कौन होंगी? सीधी बात है बेटा की जो पत्नी होंगी, बेटा की जो पत्नी होंगी, भाई रेहान के ये दादा हैं, तो दादा हैं तो सीधी बात है इनके बेटा की पत्नी इनकी बहू हो जाएंगी। तो रेहान के दादा की बहू कौन हुई? रेहान के, रेहान की मम्मी, ऐसे समझो। आगे क्या कह रहे हैं? इसके दादा की बहू मेरी बेटी की दादी है। दादा की जो बहू है, दादा की जो बहू है मेरी बेटी की दादी है, यानी कि ये जो है ये दादी है। किसकी दादी है? मेरी बेटी की दादी है, मेरी बेटी की दादी है। तो सीधी सी बात समझो, ये दादी किसकी बनेंगी? तो सीधा सा कॉन्सेप्ट है, रेहान के बच्चे की तो दादी बनेंगी। भाई सीधी बात, ये रेहान इसके पापा और ये पापा की मम्मी दादी। लेकिन रुखसाना कह रही है कि ये मेरे बेटे की दादी है, तो इसका मतलब रेहान की पत्नी का नाम रुखसाना है। रेहान की पत्नी का नाम रुखसाना है। रुखसान के बेटा, रुखसान का ये बेटा है और रेहान की ये माँ है। तो सीधी सी बात है, रेहान के बेटा और रुखसान के बेटा यानी एक ही बात है। और इनकी जो रेहान की माँ होंगी अर्थात रुखसाना की सास, वो इसकी कौन हो जाएंगी? दादी हो जाएंगी। आंसर की अगर मैं बात करता हूं तो ये कह रहा है रुखसाना रेहान से किस प्रकार संबंधित है? रुखसाना पत्नी है रेहान की। Rukhsana is the wife of Rehan. Rukhsana Rehan की पत्नी है। बोलो बात समझ में आ गई कि कोई दिक्कत परेशानी है? ठीक है प्यारे दोस्तों, यहां तक किसी भी प्यारे साथी को कोई समस्या तो नहीं है। चलें एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
चलें भाई एक बार बोल दो जल्दी से, कोई दिक्कत तो नहीं है। क्वेश्चन खूब घुमा घुमा के पूछ रहा है, डायरेक्ट तो नहीं पूछ रहा है, खूब घुमा घुमा के पूछ रहा है। बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे इसका आंसर बताओ। सभी प्यारे साथी एक बार बता दो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इस प्रश्न का एकदम करेक्ट आंसर क्या होगा बताने की एक बार कोशिश करो, सही सा जवाब क्या हो सकता है तुम्हारे हिसाब से बताएंगे सभी प्यारे साथी। सभी प्यारे साथी एक बार बताएंगे जल्दी से क्या आंसर हो सकता है। ध्यान से समझना। एक तस्वीर को देखते हुए रुचा सीमा से पूछती है, यह तस्वीर किसकी है, यह तस्वीर किसकी है। सीमा ने कहा, सीमा ने कहा इसका बेटा मेरी बेटी का पिता है। यानी कहने का मतलब है तस्वीर जिसकी भी है, तस्वीर जिसकी भी है, इसका बेटा अर्थात ये प्लस मेरी बेटी का पिता है। तो ये जो है मेरी बेटी का पिता है, अर्थात सीधी सी बात है ये जो है कौन, सीमा, ये इसकी पत्नी होगी और ये इसकी बेटी होगी। तो बेटी का पिता ही तो होगा, इसकी माँ, माँ का पति पिता। सवाल करे तस्वीर किसकी है, तो मुझे ये बताओ तस्वीर किसकी हो सकती है। तस्वीर हो सकती है सीमा की तो नहीं हो सकती, सीमा तो यहां पर बन रही है। सीमा की सास, हाँ ये हो सकता है। सीमा की बहन नहीं हो सकती, हमें ये चाहिए। और सीमा की माँ भी नहीं हो सकती, तो सीमा की सास की ही तस्वीर होगी। सीमा की सास सही जवाब होगा। सीमा के ससुर यहां पर नहीं लिखा गया है, सीमा की सास लिखा गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सभी प्यारे साथी बता दो मेरी बात आपकी समझ में आ रही है। मम्मी नहीं होगा भैया, प्रिंस द्विवेदी मम्मी कैसे हो जाएगा, मम्मी नहीं होगा। ये दोबारा से समझ लो एक बार, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन यहां पर क्या कह रहा है ऐसे समझो। तो क्वेश्चन यहां पर होगा, सीमा ने कहा इसका बेटा, इसका बेटा मेरी बेटी का पिता है, इसका बेटा मेरी बेटी का पिता है। तो जवाब क्या होगा, इसका बेटा, तो इसका जो बेटा है मेरी बेटी का पिता है, तो इसका मतलब सीमा की सास हो जाएगा। सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ, आज की क्लास का अगला सवाल। ये होते हैं समीकरण वाले क्वेश्चन, बताएंगे इसका आंसर क्या है।
सभी प्यारे साथी एक बार बोलो इसका आंसर क्या होगा। सर जी मुझे सिर्फ आपकी क्लास लेनी है, पूरा बैच नहीं लेना, मिल सकती है क्या सर? निधि राजपूत। गुड़िया ऐसे एक क्लास तो अलग से नहीं मिल पाएगी क्योंकि पूरा कंबाइंड बैच ही होता है ये। ध्यान से समझेंगे सवाल क्या कह रहा है, ध्यान से समझो। <clears throat> सबसे पहली बात ऐसे समझो कि जब कभी भी समीकरण वाले क्वेश्चन होते हैं, समीकरण वाले क्वेश्चन बनते हैं, तो एक्चुअल में होता क्या है कि जैसे यहां पर के और डी है, यहां H R S T N है, तो बच्चा सोच लेता है यार ऊपर तो के डी दिया है, यहां कुछ और दिया है, तो ऐसा कैसे संभव है? प्यारे साथी सबसे पहली बात तो यह है कि आपको केवल और केवल, केवल और केवल चिन्हों से मतलब होना चाहिए, चिन्हों से मतलब होना चाहिए केवल और केवल, आपको बाकी कोई मतलब नहीं है इस चीज से कि प्यारे दोस्तों आ, लेटर क्या दिए, चिन्हों का खेल समझो। जैसे ध्यान से समझो, एच ग्रेटर आर है, तो यहां पर लिखा हुआ है कि के ग्रेटर डी का अर्थ है के डी की पुत्री है। इसका मतलब जो ग्रेटर से पहले आया है के, वो बाद वाले की पुत्री है, तो एच आर की पुत्री होगी। एच पुत्री है तो माइनस हो गई, एच किसकी पुत्री है? आर की पुत्री है, ठीक है। आर डॉलर एस, तो यहां पर समझो के डॉलर डी का अर्थ है के डी का पिता है तो आर एस का पिता है, आर पिता है तो प्लस एस का पिता, इसका मतलब एच बहन हो जाएगी एस, क्योंकि एच का पिता भी था ये। S at the rate T, तो ये कह रहा है S at the rate T K at the rate D का अर्थ है के डी का पुत्र है तो एस टी का पुत्र है। एस टी का पुत्र है तो एस प्लस है। टी का पुत्र कब बनेगा? जब टी को इसकी मां बना देंगे, क्योंकि पिता तो पहले ही आर बन चुका है, तो आर और टी को पति पत्नी बना दो, टी को महिला बना दो, अर्थात पत्नी बना दो, क्योंकि आर तो पहले से ही पति है। आगे कह रहा है कि टी ग्रेटर एन, तो के ग्रेटर डी कह रहा है के डी की पुत्री है तो टी एन की पुत्री होगी, टी पुत्री है तो माइनस मैंने लगाया ही है और एन की पुत्री हो गई। सवाल कह रहा है व्यंजक में एस एन से किस प्रकार संबंधित है? एस एन से किस प्रकार संबंधित है? तो बताओ ये एस कौन है एन का? ऐसे सोचो एन की बेटी है टी और टी का बेटा है एस, तो बेटी का बेटा है, बेटी के बेटा को पोता टिक लगाऊंगा, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर बताऊंगा। बोलो बात आ रही है समझ में? गुरुजी इसमें रीजनिंग का लेवल ग्राम विकास अधिकारी से भी कठिन रहता है क्या? नहीं भाई, नहीं रहता है। ये वाला क्वेश्चन मुझे पहले नहीं आता था, आपके विनायक बैच में आपने जब से पढ़ाए हैं बहुत अच्छे से तब से बिल्कुल समझ आ गए। Thank you sir, बहुत बढ़िया मेरे वीर, बहुत बढ़िया मेरे चीता, शाबाश। तो सभी प्यारे साथी बताएंगे क्या बात एकदम समझ में आई है? ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। आज की क्लास का अगला सवाल बताएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है, सोच समझ कर बताओ इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा। ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन को ऐसे समझो कि क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, कैसे हमें करना है। पी भाग एम बोला गया है सबसे पहले, तो ये कह रहा है ए भाग बी का अर्थ है ए बी का भाई है। यहां पर समझ लो ए भाग बी ए बी का भाई है तो पी एम का भाई होगा। पी भाई होगा तो प्लस कर दो, एम का भाई है तो मैंने पी को एम का भाई बना दिया। आगे कह रहा है एम गुणा आर, ए गुणा बी का अर्थ है, ए गुणा बी का अर्थ है ए बी की बहन है, तो एम आर की बहन होगी, एम बहन है तो माइनस are की बहन हो जाएगी। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि R minus Z, A minus B का अर्थ है ए बी की बेटी है तो आर जेड की बेटी होगी, आर बेटी है तो माइनस जेड की बेटी होगी, तो जेड को यहां लिख देंगे। आगे कह रहा है कि जेड प्लस क्यू, तो ए प्लस बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है तो जेड क्यू की पत्नी होगी, जेड पत्नी है तो माइनस क्यू की पत्नी है तो क्यू को यहां लिख दो और क्यू को इसका पति अर्थात प्लस बना दो। क्वेश्चन का डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। अब क्वेश्चन जैसे जैसे बोलेगा हम उसका आंसर दे देंगे। तो मैंने आप लोगों से यहां पर बोला कि पी क्यू से किस प्रकार संबंधित है, तो पी क्यू से किस प्रकार संबंधित है ये बताओ। ये जो पी है क्यू का कौन लगता है, तो ये इसका कौन है, बेटी, और ये बेटी का भाई। तो सीधी सी बात है बेटी के भाई को बेटा कहते हैं, सही है, बेटा कहते हैं। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। बोलो प्यारे दोस्तों, बात एकदम समझ में आई कि नहीं?
बताओ भाई, बिल्कुल आराम से बताता हुआ चल रहा हूं सारी चीजों को। किसी भी प्यारे साथी को कोई समस्या है तो मुझे बता सकता है कि भैया मेरी समझ में यहां यहां से चीजें नहीं आ रही हैं। बोलेंगे एक बार, सब बात एकदम ओके है। चलूं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो आज की क्लास का अगला सवाल चलते हैं। ये रहा आपके सामने, बताएंगे इसका आंसर क्या है। बोलो भाई, बोलो भाई जल्दी से, क्या आंसर हो सकता है? सर आप टाइम नहीं देते हो, ठीक है टाइम दे रहा हूं इस क्वेश्चन के लिए, बताओ अब बता दो आंसर क्या है, बता दो अब बता दो, टाइम दे दिया और बताओ। आ जाओ भाई ध्यान से। सवाल की सबसे पहली लाइन क्या है इसे समझेंगे। Z at the rate R, इतना टाइम तो बहुत है ना, ऐसे थोड़े ही कि अब इसे ही करते रहोगे, इतनी देर में हो जाना चाहिए था। आ भी गए बच्चों के answer. Z at the rate R, तो ये कह रहा है कि ए एट द रेट बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है, सही है। तो इसका मतलब होगा जेड आर की पत्नी है, जेड पत्नी है तो माइनस are की पत्नी है तो आर कौन हो गया, इसका पति हो गया। आगे कह रहा है are and T, तो इस चिन्ह को देखो तो यहां पर समझ में आता है, मैंने कहा इसका अर्थ है ए बी का भाई है, तो इसका मतलब आर टी का भाई हो गया, आर को भाई यानी प्लस है ही, टी के बराबर में रख दो। फिर कह रहा है टी हैज एच, तो यहां पर देखो ए हैज बी का अर्थ है ए बी की पुत्री है, तो टी एच की पुत्री होगी, टी पुत्री है तो माइनस एच की पुत्री है, एच को ऊपर लिख दो। लास्ट में कह रहा है एच एट द रेट के, तो यहां पर समझो A at the rate B, A B की पत्नी है तो एच के की पत्नी होगी, एच पत्नी है तो माइनस किसकी पत्नी है, के की, तो के को यहां लिख दो और के को इसका पति बना दो अर्थात प्लस लिख दो। ठीक है, यहां तक यहां तक सभी प्यारे बच्चे बोलेंगे ठीक है। तो सवाल यहां पर कह रहा है कि के जेड से किस प्रकार संबंधित है। सवाल कह रहा है के जेड से किस प्रकार संबंधित है, अर्थात ये जो के है इस जेड का कौन लगता है। तो मुझे ये बताओ कि के कौन है, आर का पिता है कि नहीं, और आर कौन है, जेड का पति। इसका मतलब पति के पिता है, और पति के पिता कौन होते हैं? पति के पिता को ससुर कहा जाएगा। ससुर का मतलब डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ससुर सही जवाब हो जाएगा। सभी प्यारे साथी बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? तो सही आंसर क्या हुआ? सही आंसर हो गया ससुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आओ, बताओ भाई इस सवाल का सही आंसर क्या होगा, बताओ। सभी प्यारे साथी बताएंगे एक बार जल्दी से क्या आंसर होगा, जल्दी से बताओ क्या आंसर हो जाएगा। बताओ भाई, ध्यान से समझेंगे। कह रहा है कि के भाग एल, तो यहां पर कह रहा है कि यू भाग डब्ल्यू का अर्थ है यू डब्ल्यू की पुत्री है, तो के एल की पुत्री होगी। के पुत्री होगी तो माइनस है, एल की पुत्री होगी तो यहां पर एल लिख देंगे। आगे क्वेश्चन कह रहा है एल प्लस एम, तो you plus W का अर्थ है यू डब्ल्यू का पिता है, तो एल एम का पिता होगा, एल पिता है तो प्लस किसका पिता हो जाएगा, एम का पिता हो जाएगा। एल एम का कौन हो गया, पिता हो गया। कह रहा है एम प्लस एन, तो ये कह रहा है कि यू डब्ल्यू का पिता है तो एम एन का पिता है, एम पिता है तो प्लस एन का पिता है, ठीक है।
सभी प्यारे साथी एक बार बोलेंगे, क्या बात समझ में आ चुकी है? कितने लोग हैं जिन्होंने सेम टू सेम डायग्राम बनाया है, वो भी एक बार मुझे बता देना कि हमारा डायग्राम भी बिल्कुल ज्यों का त्यों है, कोई भी अंतर नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान से समझ लो। कह रहा है के एन से किस प्रकार संबंधित है। के जो है वो एन से, तो एन के पिता है एम और उनकी बहन है के, तो पिता की बहन को बुआ कहते हैं। सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। सही है, बहुत बढ़िया। संदीप कुमार कह रहे हैं कैटरीना कैफ कैसी हैं आप? बेटा तैने बिल्कुल मेरे नाम की भी बिल्कुल शर्म नहीं करी। यह तो देख ले तो कम से कम कि संदीप नाम से कैसी कमेंट कर रहा है। तैने बिल्कुल आंधी कर दी है, इतना तो ध्यान रख ले थोड़ा सा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, आज की क्लास के अगले सवाल पर बताओ इसका आंसर क्या है। सभी प्यारे साथी बताएंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। बोलो भाई, जल्दी से बोलो, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। सवाल को ध्यान से समझना और बिल्कुल उसी हिसाब से करना है जैसे अभी अभी मैंने सिखाया है। ध्यान समझो कि यहां पर इसने लिखा है के डॉलर डी का अर्थ है डी के का पिता है। इस बार क्वेश्चन को थोड़ा सा गौर से समझना। इस बार क्वेश्चन में जो चीज बाद में है वो बताई गई है कि पहले वाले का पिता है, तो इसका मतलब ध्यान से समझो, जैसे कह रहा है एच ग्रेटर are, तो के ग्रेटर डी का अर्थ है डी के की पत्नी यानी सॉरी पुत्री है, डी के की पुत्री है तो बाद वाला पुत्री है, तो फिर आर एच की पुत्री होगी, तो बाद वाला आर ही तो एच की पुत्री होगी, आर पुत्री है तो माइनस हो गई, एच की पुत्री होगी तो यहां एच लिख दिया, एच डॉलर एस, तो के डॉलर डी, डी के का पिता है तो एस आर का पिता है, एस आर का पिता है तो सीधी सी बात है यहां लिख दो एच से विवाहित करके एच को माइनस यानी मम्मी बना दो और एस को इसका पिता बना दो, S at the rate T. K at the rate D का अर्थ है डी के का पुत्र है, तो फिर टी एस का पुत्र है, टी पुत्र है तो टी को प्लस बना दो, एस का पुत्र है। और T greater N, K greater D, D K की पुत्री है तो एन टी की पुत्री है, एन पुत्री है तो एन को माइनस बना दो, टी की पुत्री हो जाएगी। बात आ गई समझ में?
सभी प्यारे साथी एक बार बोलेंगे, बात आ गई है समझ में। क्वेश्चन कह रहा है एच का एन से क्या संबंध है? एच कौन है एन का? तो एन की ये कौन है? पिता, और ये पिता की कौन है? मम्मी। पिता की मम्मी। तो पिता की मम्मी कौन होती है? पिता की मम्मी दादी होती है। लेकिन यहाँ पर ध्यान से समझो, दादी ऑप्शन में ही नहीं है, दादी ऑप्शन में ही नहीं है। वास्तव में अगर मैं देख पा रहा हूं तो यहाँ पर क्वेश्चन में दादी होना चाहिए ऑप्शन में, इसलिए होना चाहिए कि शुरू में एच का एन से रिलेशन पूछा है तो एच पहले आया है, तो जो पहले आता है रिलेशन तो उसी का बताया जाता है कि वो कौन है। क्यों भैया? जो पहले आता है, मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ कि जो पहले आता है वही तो बताया जाता है कि वो कौन है। तो फिर एच का एन से रिलेशन पूछ रहा है तो एच पहले आया है और एच में देख पा रहा हूं तो दादी है, तो आंसर दादी बनना चाहिए, बट क्वेश्चन में दादी ऑप्शन में नहीं है। तो ऐसी वैल्यू में अब मैं एग्जाम में क्वेश्चन को इस आधार पर छोड़ के तो आ नहीं सकता कि भैया आंसर ये था और इसे दादी देना चाहिए था। मैं फिर से इस बात को कह रहा हूं, वो बात तो बिल्कुल ठीक है कि आंसर दादी ही है, लेकिन ऑप्शन में नहीं दिया है, देना चाहिए था लेकिन नहीं दिया है, तो फिर मेरी मजबूरी है कि फिर मैं पोती पे टिक लगाऊंगा। दादी नहीं है तो क्वेश्चन तो छोड़ा नहीं जाएगा। बात आ रही है समझ में कि नहीं? सभी प्यारे साथी बताओ, क्या बात समझ में आ रही है? जो आंसर होगा वो पोती होगा। सीधा सा कॉन्सेप्ट ये है कि आंसर तो करना ही पड़ेगा, क्वेश्चन तो छोड़ा नहीं जाएगा। ठीक है, चलो बाद में क्या होगा, रिट डलेगी नहीं डलेगी वो तो बाद की बात है, ऑन स्पॉट तो क्वेश्चन का आंसर करना पड़ेगा ना पेपर में भाई। नेक्स्ट आ जाओ अगले सवाल पे, इस सवाल का आंसर बताओ। सभी प्यारे साथी एक बार बता दो इस सवाल का करेक्ट जवाब क्या होगा। सभी प्यारे साथी बताएंगे इस सवाल का आंसर क्या है। थैंक यू सर, आपकी वजह से अच्छी रीजनिंग हो गई मेरी। बहुत बढ़िया रितिका वर्मा, बहुत शानदार। सर दिख नहीं रहा, ऐसा कैसे हो जाएगा, सबके तो आंसर भी आ रहे हैं।
प्रशांत कह रहे हैं भैया मुझे खाकी बैच लेना है, पेमेंट का इश्यू हो रहा है, एक बार भाई बताओ इनका सॉल्यूशन करो। सवाल यहां पर ध्यान से समझेंगे, K plus U, K plus U, तो यहां पर सवाल कह रहा है ए प्लस बी का अर्थ है ए बी की मां है, तो के यू की मां होगी। तो मैंने कहा के मां है तो माइनस यू की मां हो जाएगी। आगे कह रहा है you minus T, तो ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की बहन है तो यू टी की बहन होगी। यू बहन है तो माइनस होगी, किसकी बहन होगी? टी की बहन होगी। कह रहा है टी गुणा आर, क्या बोला? टी गुणा आर। तो ए गुणा बी का अर्थ है ए बी का बेटा है तो टी आर का बेटा होगा, टी बेटा है तो प्लस है ही, आर का बेटा है तो आर को कहां रख दूंगा? के के बराबर में, के माइनस है तो आर को प्लस बना दूंगा, इनको पति पत्नी बना दूंगा। और लास्ट में कह रहा है आर भाग एम, लास्ट में कह रहा है आर भाग एम, तो ए भाग बी का अर्थ है ए बी का पिता है तो आर एम का पिता होगा, तो एम को यहां लिख दो टी के बराबर में, आर एम का पिता हो गया। सवाल कह रहा है कि के एम से किस प्रकार संबंधित है। के कौन है एम की? एम के पिता है आर और आर की पत्नी है के, तो पिता की पत्नी अर्थात कौन होंगी? माँ। तो आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो बात आई समझ में? सभी प्यारे साथी एक बार बोलो, क्या बात बढ़िया तरीके से समझ में आ रही है? बोलो भाई। प्रणाम भैया, प्रणाम फिरोजाबाद की धरती से, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलूं अब, बताओ इसका आंसर क्या है। सभी प्यारे साथी यहां पर ध्यान से समझेंगे, ऐसे क्वेश्चन में हमें सारे ऑप्शन चेक करने पड़ते हैं, तो ध्यान से समझना किस तरीके से हम ऐसे क्वेश्चन का आंसर करते हैं। एक ये टाइप भी हमारी बन जाती है, कह रहा है कि ए गुणा बी का अर्थ है ए बी की बीवी है, मतलब पत्नी है। ए भाग बी का अर्थ है ए बी का पिता है। निम्न में से किसका अर्थ है आर एस के नाना है। निम्न में से किसका अर्थ है कि आर जो है वो एस के नाना हो जाएंगे। प्यारे बच्चे ध्यान से समझना, ऐसे क्वेश्चन को कैसे किया जाएगा, बढ़िया तरीके से समझो। एक तो ऑप्शन ये है कि मैं सारे ही क्वेश्चनों के ऑप्शन को चेक करूं, एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि मैं यहां पर ऑप्शन को गलत करना तुम्हें सिखा दूं। एक आध ऑप्शन भी अगर असंभव सा लगे तो फिर सीधी सी बात है, फिर सीधी सी बात है प्यारे बच्चे कैसे कहेंगे, फिर सीधी सी बात है, ऐसे कहेंगे प्यारे गुड्डा कि हम लोग बोलेंगे कि एक आधा ऑप्शन भी कट जाएगा तो समय थोड़ा सा बच जाएगा। देखो क्या से, जैसे इसने बोला है कि आर एस के नाना है, इसका मतलब किसी भी कीमत पर अगर आर एस के नाना है तो आर का जेंडर पुरुष का होना चाहिए कि नहीं। तो सबसे पहले तो आर के बाद अगर कोई ऐसा चिन्ह है जो महिला को रिप्रेजेंट करता है, इसका मतलब तो वो नहीं बन सकता। अब क्वेश्चन को मैं देख रहा हूं तो यहां पर आर के बाद क्या है, आर के बाद गुणा है। मैं अच्छी तरीके से जानता हूं ए गुणा बी का अर्थ है ए बी की बीबी है, गुणा से पहले वाले का ही तो पता चल रहा है। ए भाग बी का अर्थ है ए बी का पिता है, भाग से पहले वाले का ही तो पता चल रहा है। तो यहां पर गुणा से पहले आ रहा है, इसका मतलब आर निश्चित रूप से, निश्चित रूप से क्या बन रहा है, गुणा का अर्थ तो बी भी बन रहा है, तो ये तो प्लस है। प्यारे दोस्तों पहला ऑप्शन तो किसी आधार पर सही हो ही नहीं सकता, तुम लोग खुद अंदाजा लगा सकते हो। और यहां पर आगे चेक करता हूं तो यहां आर के बाद भाग है, ये हो सकता है, यहां आर के बाद भाग है, हो सकता है, और यहां लास्ट में आर दे रहा है, इसके बाद कोई जेंडर नहीं दे रहा, तो यहां भी इसका जेंडर कैसे डिफाइन करोगे। हालांकि पति पत्नी में जेंडर डिफाइन हो जाता है, लेकिन ऐसे कॉन्सेप्ट को बाद के लिए फिर रख लेंगे, ठीक है ना। सभी प्यारे बच्चे अब ध्यान देंगे तो ए तो हो ही नहीं सकता और बी के चांस बहुत कम है। जो जो चीज पूछी जा रही है अगर वो सबसे लास्ट में दे रखी है ना, तो फिर उसे गलत तो मत करना, लेकिन उसे सबसे बाद में चेक करना, गलत मत कर देना। वो सब, वो गलत हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन वो सबसे बाद में हो सकता है। प्यारे बच्चे सी और डी बचे जो प्राथमिकता पर है। सी कह रहा है आर भाग जे, तो ए भाग बी का अर्थ है ए बी का पिता है तो आर जे का पिता होगा, आर पिता है तो प्लस हो गया, किसका पिता है, जे का पिता हो गया। जे भाग एस, ए भाग बी का अर्थ है ए बी का पिता है तो जे एस का पिता हो गया, जे पिता है तो प्लस हो गया, एस का पिता हो गया। और एस गुणा यू, ए गुणा बी, ए बी की बीवी है तो एस यू की बीवी अर्थात पत्नी हो गई। सवाल हो गया खत्म, यू इसका पति हो गया। कह रहा था आर एस के नाना है तो एस के नाना है क्या? प्यारे गुड्डा आर एस के नाना है क्या, बताओ जल्दी से। ये तो इसके दादा हैं, नाना कहाँ है, ये तो इसके दादा बन रहे हैं, ये इसके दादा बन रहे हैं। आर एस के नाना नहीं बन रहे, दादा बन रहे हैं। एक बार मैं क्या इस ऑप्शन को भी चेक करूं तो ध्यान से समझना। हालांकि एक खेल ये है कि अगर यहां पर दादा, इंग्लिश की बात करता हूं तो इंग्लिश में ये देखो मैटरनल पैटर्नल तो नहीं लगाया, मैटरनल बोल रखा है भैया खूब इंग्लिश में मैटरनल, तो फिर क्या बोलूं, फिर क्या बोलूं, फिर मैं इस ऑप्शन को चेक करता हूं। एस गुणा यू क्या कह रहा है, ए गुणा बी, ए बी की बीवी है तो एस यू की बीवी हो गई, बीवी है तो माइनस यू की बीवी हो गई, तो ये इसका पति हो गया। यू गुणा आर, ए गुणा बी, ए बी की बीवी, you are की बीवी है तो यू तो बीवी बन नहीं सकती, ये तो वैसे ही गलत है।
अब तुम्हारे पास बी वाला बचा एस भाग यू, तो प्यारे दोस्तों ए भाग बी, ए बी का पिता है तो एस पिता है प्लस किसका, यू का, यू गुणा जे ए बी की बीवी है तो यू जे की पत्नी हो जाएगी और जे इसका पति, जे भाग आर ए बी का पिता है तो जे आर का कौन हो जाएगा, जे आर का कौन हो जाएगा, जे आर का पिता हो जाएगा। तो आर को यहां लिख दो और ये कह रहा है आर एस के नाना है तो आर की माता है यू और माता के पिता एस, नाना बनेंगे। बिल्कुल बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, जिसे सबसे बाद के लिए बोला था वो ही सही हो गया। ऐसा कॉन्सेप्ट हो सकता था, इसीलिए मैंने तुमसे कहा था कि एग्जैक्ट गलत तो नहीं करूंगा। बोला था कि नहीं बोला था कि जो सबसे बाद में है उसे गलत मत कर देना, वो हो सकता है लेकिन उसके चांस कम है, वो सबसे बाद में चेक करना, तो बाद में किया वही सही है। तुम कहो भैया ये तो सही है, नब्बे परसेंट कॉन्सेप्ट में ये बहुत कम सही होता है लेकिन हो जाता है। बिल्कुल गलत करता तो मैं तुमसे खुद नहीं कह देता कि गलत है, गलत तो हो ही नहीं सकता। सभी प्यारे साथी बताएंगे क्या बात समझ में आई, इतनी सी क्वेश्चन एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आया कि नहीं आया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें, आज की क्लास का अगला सवाल बता दो इसका आंसर क्या है। सभी प्यारे साथी बताएंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। ध्यान से समझेंगे, कह रहा है एच पी का पोता है, सवाल कह रहा है एच पी का पोता है, बोलो किसके हिसाब से एच पी का पोता बन सकता है। एच पोता है तो एच का जेंडर प्लस होना चाहिए, तो यहां पर चेक करो क्या एच के बाद कहीं पर, यहां चेक कर रहा हूं तो एच के बाद भाग आया है और भाग आया है तो सीधी बात है भाग का मतलब तो बहन है, तो ये तो कभी सही हो ही नहीं सकता। यहां पर एच के बाद क्या है, प्लस है, प्लस का मतलब पिता ये हो सकता है, प्लस है पिता हो सकता है, गुणा है मतलब भाई है हो सकता है। भाई ए बी सी में से कोई भी हो सकता है, ए बी सी में से कोई भी हो सकता है। बोलो जल्दी से कौन सा वाला चेक करूं, कौन सा वाला चेक करूं, क्या तुमने आंसर दिया है कोई अभी तक? सभी प्यारे साथी बोलेंगे, सभी प्यारे साथी बोलेंगे। ज्यादातर लोग सी बोलने लग रहे हैं कि सी सही है। एक बार सी को चेक कर लेता हूं तो मैं, पी प्लस के, तो ए प्लस बी का अर्थ है ए बी का पिता है तो पी के का पिता है, सब चेक करने ही पड़ेंगे यहां पर। पी के का पिता है तो पी प्लस है, के का पिता है, के प्लस डी, तो A plus B A B का पिता है तो के डी का पिता है, के पिता है तो प्लस डी का पिता है, डी भाग एच तो ये बनेगा ए भाग बी, ए बी की बहन है तो डी एच की बहन है, डी बहन है एच की तो ये हो गया, और एच गुणा एम, ए गुणा बी ए बी का भाई है तो एच एम का भाई होगा, एच एम का भाई है। क्वेश्चन करा है क्या एच पी का पोता है? भैया पी के बेटा के और के का बेटा एच, बेटे का बेटा पोता ही होता है। सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल जबरदस्त, बहुत बढ़िया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का अगला सवाल आपके सामने ये रहा, बताओ इसका आंसर क्या है। सभी प्यारे साथी बताएंगे। यहां पर कह रहा है एच एम का पिता है, एच एम का पिता है, तो एच का जेंडर क्या होना चाहिए? मेल का। पिता तो हमेशा हम जानते हैं मेल ही होते हैं, तो मेल होना चाहिए। यहां पर चेक करो, यहां पर चेक करो, एट द रेट का मतलब बहन बन रहा है, तो एच के बाद यहां एट द रेट है, गलत हो गया। एच यहां लास्ट में है, बाद में चेक करूंगा। एच के बाद यहां पे एंड हो सकता है, एच के बाद यहाँ एट द रेट है, गलत हो गया। तो भाई ए और डी तो बिल्कुल ही गलत हो गए, बी और सी बचा, तो पहले सी को चेक करता हूं फिर बी को चेक करूंगा, ठीक है। बी हो सकता है पर बाद में चेक करना है इसे, ठीक है ना। तो प्यारे साथी कैसे बोलेंगे, सी वाला कह रहा है कि एच एंड के, तो A and B, A B का पिता है तो एच के का पिता होगा, एच पिता है तो प्लस किसका पिता है, के का पिता है, के एट द रेट पी, तो ये क्या कह रहा है, A at the rate B, A B की बहन है तो के पी की बहन होगी, के पी की बहन है तो माइनस पी की बहन है, P at the rate M, A at the rate B, A B की बहन है तो पी एम की बहन है, पी बहन है तो माइनस एम की बहन है। कह रहा है एच एम का पिता है, बिल्कुल है, एच के का पिता है और के बहन है तो बहन का पिता अपना भी पिता होता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी प्यारे वीर बताएंगे एक बार, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? क्या यहां तक किसी भी प्यारे साथी को कोई दिक्कत है? बताओ भाई, सभी प्यारे साथी बताएंगे यहां तक कोई भी दिक्कत परेशानी तो नहीं है, ठीक है। तो प्यारे बच्चे उम्मीद करता हूं ये टॉपिक तुम्हें बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। हमारा Blood Relation का टॉपिक हो चुका है बिल्कुल फिनिश। ये तीन चार टाइप जो भी मैंने कराई है यही इसमें बनती हैं, हालांकि कुछ पजल बेस्ड टाइप बनती है तो उन्हें हम पजल के अंदर ही पढ़ रहे होंगे, ठीक है ना। वो पजल में ही आती है कि एक परिवार में इतने व्यक्ति हैं, ये सब चीजें करके, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं बेहतर तरीके से आप लोग इसे सीख चुके होंगे और एक बार खुद भी इसकी प्रैक्टिस जरूर कर लेना। बाकी प्यारे बच्चे अगली क्लास हमारी एप्लीकेशन से ही चलेंगी, मंडे टू फ्राइडे रखेंगे हम अभी इस क्लास को, सैटरडे में इस क्लास को हम नहीं रखेंगे। हाँ वर्कशीट आपको मिल जाएगी भाई, बिल्कुल मिलेगी वर्कशीट आप लोगों को, वर्कशीट आप लोगों को जरूर मिलेगी, हर एक क्लास के बाद मिलेगी। तो अगर मैं इस टॉपिक की बात करूं तो इस टॉपिक की भी मिलेगी, हर एक की मिलेगी, बोल तो दिया, ठीक है। तो अपना ध्यान रखिए शानदार तरीके से। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।